दोस्तों आपका मेरे चैनल पे फिर से स्वागत है। और दोस्तों आज का वीडियो भी बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो इस वीडियो को भी आ, आप लोग पूरा देखिएगा, कहीं बीच में स्किप ना कर दीजिएगा। अगर बीच में स्किप कर देंगे तो आधी आधी अधूरी इन्फॉर्मेशन आपके हाथ लगेगी। आ, जी हाँ, जैसे आप लोगों ने शीर्षक देख लिया कि EOI पे प्रॉपर्टी हमें लेनी चाहिए नहीं लेनी चाहिए। देखिए एक पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया था, काफ़ी टाइम हो गया इसके ऊपर। EOI पे प्रॉपर्टी देखिए लेनी लेना जो होता है बेसिकली रिस्की होता है, एक तरह से इलीगल होता है। आप एक म्यूचुअल एग्रीमेंट बस वो आपका बिल्डर के और आपके बीच में है बेसिकली, क्योंकि RERA नहीं आया, उस प्रोजेक्ट का अभी अप्रूवल नहीं आया, बहुत सारे अप्रूवल पेंडिंग होते हैं, तो बस वो एक बिल्डर और आपके बीच में एग्रीमेंट हो जाता है। तो उस एग्रीमेंट की कोई वैल्यू नहीं है मेरे हिसाब से। बाकी ये तो बिल्डर के ऊपर डिपेंड करता है, बिल्डर के बैकग्राउंड के ऊपर डिपेंड करता है कि हाँ वो आपको EOI का पैसा इन केस अगर कुछ दिक्कत आ जाती है इन Future तो वो आपको रिफ़ंड करेगा या नहीं करेगा। तो इसीलिए ये बहुत रिस्की मामला होता है। बाकी देखिए इन्वेस्टर यहाँ पे कूदता ज़रूर है, क्योंकि इन्वेस्टर को देखिए EOI जब EOI में बुकिंग करते हैं ऑब्वियसली कुछ डिस्काउंट देती है कंपनी, क्योंकि प्री RERA चीज़ें होती हैं, तो वो डिस्काउंट के कारण ही अट्रैक्ट होता है इन्वेस्टर का। देखिए अब वो इन्वेस्टर है, उसके पास क्या रिस्क टेकिंग कैपेसिटी है उसकी और आपकी क्या रिस्क टेकिंग कैपेसिटी है, तो इन सब चीज़ों के ऊपर डिपेंड करेगा। अगर देखिए आप रिस्क नहीं ले सकते और आपको ऐसा लगता है कि भाई इन Future आप जब चीज़ें क्लियर हो, RERA आ जाए और जब सारी क्लैरिटी मिल जाए तभी मेरे को जाऊं, तो आपको देखिए उसी उस अनुसार जाना चाहिए। और देखिए एक आम आदमी को अगर मैं कहूँ, एक अगर कोई इन्वेस्टर नहीं है, एंड यूज़र है खासकर, उसको देखिए RERA पे ही जाना चाहिए। और अगर और बाकी अगर कोई इन्वेस्टर है और अगर उसकी रिस्क टेकिंग कैपेसिटी है भाई, वो उसका देखिए उसे रिस्क लेगा तो इन Future उसको प्रॉफिट भी होगा, तो वो जा सकता है EOI पे भी। आ, बाकी मेरी जो राय बनती है कि EOI पे जाना थोड़ा रिस्की रहता है, क्योंकि जब तक RERA में चीज़ें नहीं आती, आ, ये पता नहीं चलता है कि एक्चुअल लेआउट क्या होगा प्रॉपर्टी का, क्या बन के आएगी चीज़। अभी जैसे हाल फिलहाल में एक इंसिडेंट Gurgaon का ही आ, हुआ है, जिसमें आ, पहले बिल्डर ने आ, आपके EOI जो ले लिए, जो EOI के जो चेक्स थे वो फ्लोर्स के नाम पे ले लिए और बाद में वही चेक्स वापस कर दिए, कस्टमर को कह दिया कि हम लोग यहाँ पे प्लॉट ही लाएंगे। और अब कस्टमर का तो छः सात महीने पैसा फंस गया।
मतलब उसके बाद उसको कोई कुछ मिला नहीं, इंटरेस्ट भी नहीं मिला और पैसा चलिए ठीक है वापस मिल रहा है, बट अब कहीं और इन्वेस्ट कर सकता था वो कस्टमर, पर इसी के चक्कर में फंसा रहा। तो इस तरह के देखिए फ्रॉड्स होते रहते हैं EOI में। आपको देखने को मिलेगा कि कई बारी चीज़ें दिखाई कुछ और जाती हैं EOI के टाइम पे और मिलता कुछ और है। तो ये रिस्क तो हमेशा से बना रहता है। तो इसीलिए अगर आप लोग EOI पे कोई भी बुकिंग कर रहे हैं, EOI I O I मैं बोल रहा हूँ तो EOI की फुल फॉर्म भी मैं आपको बता देता हूँ, एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट। तो बेसिकली इसको बिल्डर आजकल एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट के नाम से एक डॉक्यूमेंट बना देते हैं कि भाई हमने यहाँ पे प्रॉपर्टी लॉन्च करने थे, आपने हमें इंटरेस्ट दी दिखाया इसका। तो ये चीज़ें बेसिकली वो आपसे ले लेते हैं रिटर्न में और कुछ उसके भी आप पे पैसा भी ले लेते हैं। एक तरह से आप कह कह लीजिए ये बुकिंग टाइप ही हो जाता है। और कहीं कहीं जगह पे तो ये देखा गया है कि बिल्डर रिफ़ंड भी नहीं करते। इन केस अगर आपको RERA आने पे चीज़ें पसंद ना आए तो वहाँ पे रिफ़ंड भी लेना कई बिल्डरों से बड़ा मुश्किल हो जाता है। आ, क्योंकि देखिए इसका कोई आ, वो तो है नहीं, मतलब इसको आप वैसे भी अगर EOI को अगर आप देखें तो EOI में इस तरह की टर्म्स एंड कंडीशन लिख देता है बिल्डर, जिसे आप इजीली चैलेंज भी नहीं कर सकते। तो इसीलिए अगर आपके पास रिस्क टेकिंग कैपेसिटी नहीं है, आप बिल्कुल भी रिस्क नहीं ले सकते, तो EOI पे आप प्रॉपर्टी ना बुक करें, ना कोई इंटरेस्ट दें, क्योंकि ये देखा भी जा रहा है कि जो प्रॉपर्टी के रेट बेसिकली जो बढ़ रहे हैं वो EOI पे ही बढ़ रहे हैं। अब क्या होता है कि बिल्डर पहले ही एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट मंगा लेता है लोगों से। अब बिल्डर्स, अब देखिए ब्रोकर्स तो है मार्केट में, जैसे बिल्डर का आ, गेम चलेगा तो वो तो उसके अकॉर्डिंग काम करेंगे। अब उन्होंने भी अपने कस्टमर को बोल बोल के कि सर आप दे दो दे दो, आ, हम, कल को हम लोग क्या कहते हैं आप बुकिंग लगा देंगे टाइमली, तो चीज़ें अब आ जाती हैं। बट अगर वही चाह के बिल्डर के पास जब चीज़ें पहुंच जाती हैं तो बिल्डर को एक हवा सी लग जाती है कि हाँ नहीं यार मेरे तो 500 फ्लैट थे, यहाँ तो हज़ार EOI ऑलरेडी आ गए, तो यानी मैं अपना मनमाना रेट चालू कर सकता हूँ। तो वहाँ पे देखा जाता है कि बिल्डर अपना मनमाना रेट लेके आता है और चीज़ें अपने हिसाब से मैनिपुलेट करता है। तो इसलिए कोई भी प्रॉपर्टी अगर प्री लॉन्चिंग स्टेज पे है तो देखिए जो एंड यूज़र है और जिसके रिस्क टेकिंग कैपेसिटी नहीं है, मैं उन लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि वो EOI पे बुकिंग ना भेजें या EOI इंटरेस्ट ना दें। ठीक है, आपको थोड़ी बहुत प्रॉपर्टी हो सकता है RERA पे महंगी ज़रूर मिलेगी, बट ज़्यादा क्लैरिटी के साथ मिलेगी। और जो अननेसेसरी Gurgaon में, जैसे हम बात करें अगर Gurgaon में जो रेट बढ़ रहे हैं प्रॉपर्टी के आए आए दिन, तो उन पर भी कुछ हद तक कंट्रोलिंग होगी, क्योंकि बिल्डर को भी यह अनुमान नहीं लग पाएगा आ, कि जैसे भी लॉन्च से पहले कि कितना लोग आएंगे, कि कितने लोग, चाहे आप कोई भी, मैं तो कह रहा हूँ कि देखिए चेक तो दूर की बात है, चेक या चेक ना, चेक की, चेक से भी ना करें बुक इनिशियली, चेक भी ना दें और इंटरेस्ट भी फॉर्म जैसे जो अलग अलग वेबसाइट बना देते हैं, ब्रोकर्स बना देते हैं बिल्डर, तो उस पर अननेसेसरी इंटरेस्ट भी ना भेजें, क्योंकि उससे देखिए अनवांटेड कॉल्स आती रहेंगी आपको, आप ही परेशान होंगे। और देखिए जब आपको प्रॉपर्टी लेने जाना हो, जब आपका फाइनल हो तभी जाइए, जिससे आपको एक वाजिब रेट मिल पाए। क्योंकि देखा जा रहा है कि मार्केट में इस तरह से एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट बना के बिल्डर मैनिपुलेशन कर रहा है और एट द एंड कुछ लास्ट में हो सकता है कई प्रोजेक्ट में देखने को आता है कि इनिशियल स्टेज पे कुछ और चीज़ें दिखा दी जाती हैं और बाद में कुछ और निकल के आती हैं। तो इस तरह से अगर आप अपने आप को बचाना चाहते हैं इन सब गतिविधियों से, तो एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट पे आप प्रॉपर्टी ना बुक करें और ना ही इस तरह से ये किसी को शेयर करें। जब आपको प्रॉपर्टी अगर ठीक है, आपको लगता है आप एक बारी विज़िट कर लीजिए, जब आपको लगता है लॉन्च हो गई है प्रॉपर्टी, आपको लग रहा है कि आपके हिसाब से प्रॉपर्टी है, आपको सूटे सूट करेगी, रेट्स भी आपके हिसाब से, तभी आप उसमें बुकिंग के लिए जाएं। तो बस यही था इस वीडियो में। मैं आशा करता हूँ आप दी गई जानकारी से संतुष्ट होंगे और आपको ये जो वीडियो में जानकारी दी है ये और वीडियो की तरह पसंद आई होगी, जैसे और वीडियो में मैं जानकारी देता रहता हूँ इस तरह की। तो चलिए दोस्तों, आ, आ, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, इसमें दी गई जानकारी पसंद आई है, तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हैं और जो भी नए लोग जुड़ रहे हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे इस तरह की और जानकारी आपको टाइमली मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, अब इस वीडियो को यहीं अंत करता हूं और आपको जल्द मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। तब तक दोस्तों bye bye and take care.